Hello friends, welcome to the channel. मेरा नाम है विकास यादव और आज मैं लाया हूं आपके लिए एक मजेदार trick, trick to learn the position and nature of image form by concave mirror. Concave mirror की जो चार्ट होती है जिसमें उसकी position of object, position of image, उसकी size of image, nature of image दी जाती है, उस चार्ट को हम याद करेंगे बस एक आसान ट्रिक से। और इस ट्रिक को एक बार देखने के बाद आपको वो चार्ट कभी भी याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं वो चार्ट। तो दोस्तों ये रही वो चार्ट concave mirror की, जिसमें उसके ऑब्जेक्ट की पोजीशन, इमेज की पोजीशन, साइज ऑफ इमेज और नेचर ऑफ इमेज दी रहती है। जैसे जब ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी में हो तो इमेज कहाँ पे बनती है? फोकस पे। उसकी साइज क्या होती है? हाईली डिमिनिश्ड, बहुत ही छोटी होती है, एकदम पॉइंट साइज के बराबर। और उसकी नेचर क्या होती है? Real and inverted. तो ये जो पूरी चार्ट है concave mirror की, इस चार्ट को हम याद करेंगे बस एक आसान ट्रिक से। और इस ट्रिक को देखने के बाद आपको ये चार्ट कभी भी याद करनी नहीं पड़ेगी। तो चलिए हम चलते हैं उस ट्रिक की ओर। तो सबसे पहले मैं बोलूंगा कि अगर आपके पास ये चार्ट है तो आप उसे निकाल लें और फिर वो ट्रिक देखें तो आपको वो ट्रिक तुरंत समझ आ जाएगी। और ये ट्रिक बस कुछ सेकंड की है, ठीक है। तो चलिए हम चलते हैं अपनी ट्रिक की ओर। तो दोस्तों ये आपके सामने है concave mirror. अब हम उस चार्ट के द्वारा इसे उस, उस चार्ट को एक ट्रिक से याद करेंगे। तो सबसे पहले जो ऑब्जेक्ट की पोजीशन थी जो चार्ट में, जैसे पहले इन्फिनिटी में थी, फिर between infinity and centre of curvature, फिर एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, फिर between focus and centre of curvature, फिर एट फोकस, फिर बिटवीन फोकस एंड पोल, ठीक है। ये आपकी पोल है, ठीक है। तो पहले हम उसे नंबरिंग कर लेते हैं। आपको नंबरिंग ही करना है और इस नंबरिंग को मैं जैसे कर रहा हूं आपको भी वैसे करना है और आपको ये ट्रिक याद हो जाएगी। सबसे पहले थी इन्फिनिटी पे, तो यहाँ पे मैंने कर दिया फर्स्ट, पहली पोजीशन ये थी। दूसरी पोजीशन थी between infinity and centre of curvature, तो उसे मैंने लिख दिया टू। थर्ड थी एट सेंटर ऑफ कर्वेचर, इसे three. Fourth between C and F, इसे फोर। एट फोकस, ये हो गई आपकी फिफ्थ पोजीशन। और सिक्स पोजीशन है आपकी बिटवीन फोकस एंड पोल। तो ये रही आपकी छह पोजीशन, ऑब्जेक्ट की पोजीशन। अब इन पोजीशन की मदद से हम पहले देखते हैं कि हम इमेज की पोजीशन कैसे याद करें। जैसे कि आपने यहां लिखा है वन टू सिक्स, उसी तरह आपको नीचे भी रिवर्स ऑर्डर में लिखना है। बस आपको क्या करना है, वन यहां से स्टार्ट करना है। फोकस में आपने रखा वन, फिर इन दोनों के बीच में टू, फिर यहाँ पे थ्री, यहाँ फोर, फिर आप आ गए इन्फिनिटी में फाइव। अब देखिए इधर तो जगह नहीं है, ऊपर में छह थे तो छह तो लिखना है, तो छह आ जाता है यहाँ पे।
तो बस इस तरह से आपको लिखना है। और इसी तरह आपको ये जो नीचे रेड रंग से लिखी हुई है, ये है आपकी इमेज की पोजीशन, कि जैसे ऑब्जेक्ट अगर आप इन्फिनिटी में रखते हैं तो उसका इमेज कहाँ पे बनता है, फोकस पे। अगर आप ये ऑब्जेक्ट रखते हैं बियॉन्ड सी, सी से पीछे, तो आपकी इमेज बनती है बिटवीन एफ एंड सी। उसी तरह अगर आप एट सी में रखते हैं ऑब्जेक्ट को तो आपकी इमेज भी एट सी पे ही बनती है। देखिए थ्री थ्री। फोर्थ नंबर क्या था, बिटवीन सी एंड एफ, तो उसकी इमेज कहाँ बनी, बियॉन्ड सी। फिफ्थ में क्या था, एट एफ, उसकी इमेज कहाँ बनी, इन्फिनिटी में। सिक्स पोजीशन क्या था, बिटवीन एफ एंड पी, इसकी इमेज कहाँ पे बनी, ये इमेज बनी आपकी बिहाइंड द मिरर। ठीक है, तो ये थी आपकी। अब आपने ऑब्जेक्ट की पोजीशन और इमेज की पोजीशन याद कर ली। अब चलिए हम देखते हैं कि साइज ऑफ इमेज कैसे याद करें। साइज ऑफ इमेज याद करने का बहुत ही सिंपल तरीका है। ये देखिए वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स लिखा है, मतलब छोटे से बड़ा। तो वन नंबर में जो इमेज बनी वो हाईली डिमिनिश्ड, बहुत ही छोटी, ठीक है, क्योंकि ये छोटा नंबर है। उससे बड़ा टू, तो टू में डिमिनिश्ड। थ्री देखिए एक जगह बन गई तो ये सेम साइज की हो गई। फोर्थ थोड़ी सी उससे बड़ी जिसे हम इनलार्ज कहते हैं। फिफ्थ हाईली इनलार्ज जो कि इन्फिनिटी में बन गई। और सिक्स्थ आपकी जो बिहाइंड द मिरर बनी ये भी इनलार्ज बनी। तो इस तरह से आपने साइज ऑफ इमेज भी याद कर ली नंबरिंग से ही। अब आती है nature of image. Nature of image क्या हो गया कि देखिए ये वन टू फाइव के लिए तो यहीं पे बन गई, तो इसका मतलब ये कैसी बनी, ये बनी रियल। और साथ ही साथ देखिए ये ऊपर थी और ये नीचे थी, तो नीचे बनी इसीलिए मतलब ये कुछ इस तरह से बनी होगी कि ये इस तरह से अगर आपने ऑब्जेक्ट रखा होगा तो इन्वर्ट होके बनी होगी ये, उसकी ऑब्जेक्ट मतलब पलट गई होगी। तो रियल के साथ साथ क्या थी, इन्वर्टेड। ठीक है, तो वन से फाइव के लिए आपको याद हो गई रियल और इन्वर्टेड, रियल क्योंकि एक्चुअली ही बनी है। अब ये बिहाइंड द मिरर कैसे बनी है, ये क्या है, तो ये रियल नहीं रह गई, ये क्या रह गई, वर्चुअल। और यहाँ पे क्या है, ये देखिए ऊपर ही साइड मैंने लिखी है, और क्यों लिखी ये अभी आपको पता चलेगा कि ये वर्चुअल के साथ क्या है, इरेक्ट बनी है। इरेक्ट मतलब जैसे थी, मान लीजिए इस तरह से थी तो इस तरह से ही बनी है। ठीक है, तो इस तरह से हमने पूरी चार्ट को याद कर लिया। अब मैं इसे आपको रिवाइज भी करवा देता हूं। मैं इस मिरर को और जो आपकी चार्ट थी उसे एक ही फ्रेम में लाता हूं। तो ये रही आपकी वो चार्ट जिसे आपको याद करनी थी, और ये वो ट्रिक जो मैंने अभी आपको बताई। अब देखिए ये ऑब्जेक्ट पोजीशन मैंने क्या की थी, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स। देखिए मैं यहाँ लिखता हूँ वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, यही छह ऑब्जेक्ट पोजीशन थी जो मैंने यहाँ ब्लू रंग से दिखाई थी। और फिर मैंने वन कहाँ से बोला था, फोकस से स्टार्ट करना और पीछे जाते जाना है। तो यहाँ पे वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, अब देखिए ये यहाँ पे लिखता हूं मैं, ये वन, ये टू, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव और ये सिक्स। तो देखिए आपको याद हो गई, जब इन्फिनिटी में थी पोजीशन वन, यहाँ पे हाँ इन्फिनिटी पे है, फोकस पे बनी, फोकस पे बन गई। जब बियॉन्ड सी थी, सी के बियॉन्ड मतलब टू, तो कहाँ पे बनी देखिए, सी और एफ के बीच में, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है। तो इसी तरह आप देख सकते हैं कि ऑब्जेक्ट पोजीशन और इमेज पोजीशन आपको याद हो गई है। अब मैंने साइज के लिए क्या बताया था, जैसे जैसे नंबर बढ़ी वैसे वैसे साइज भी बढ़ी। वन में मैंने बताया हाईली डिमिनिश्ड, फिर डिमिनिश्ड, फिर सेम साइज, देखिए थ्री एक ही जगह आ गई थी तो इसलिए सेम साइज। फोर्थ में एनलार्ज्ड, फाइव में इन्फिनिटी में बढ़ रही मतलब बहुत बड़ी, और सिक्स्थ में एनलार्ज्ड, ठीक है, बड़ी बनी है। साथ ही साथ मैंने नेचर के बारे में बताया कि वन से फाइव जो बनी वो कैसी थी, रियल एंड इन्वर्टेड, देखिए रियल एंड इन्वर्टेड है। और ये कैसे बनी, वर्चुअल, क्योंकि एक्चुअली नहीं बनी, ये हम प्रोड्यूस करके बनाते हैं लाइन को, तो ये वर्चुअल है इरेक्ट। तो इस तरह से आप देख सकते हैं कि आपको पूरी की पूरी चार्ट बस एक सिंपल ट्रिक से याद हो गई होगी। मैंने इसी तरह Convex lens की भी ट्रिक दी है, अगर आप वो देखना चाहते हैं तो मैं उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया और आपको लगता है कि आपने पूरी चार्ट याद कर ली है तो आप प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और कमेंट कर कर मुझे ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, ताकि मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लाता रहूं। साथ ही साथ अगर आपको और किसी में ट्रिक चाहिए या हेल्प चाहिए तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं या मुझे आप टेलीग्राम में मैसेज भी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, थैंक यू।